अधिया है अधिया हमें देखिए तो फ्रेंट पहले हम गीवन लिखेंगे गीवन दिया है आपको एनरजी आफ फोटाउन दिया है तू इलेक्ट्रोन वोल्ट बच्छा लोग पहले हमें इसको जूल में करना पड़ता है सो हमें पता है 1.6 x 10 to power minus 19 जूल इक्वल टो वन इलेक्ट्रोन वोल्ट राइट और 2 इलेक्ट्रोन वोल्ट कितना होगा सो यह हो गया आपका एनरजी आफ इच फोटाउन सो हमें क्या फाइंड ओट करना है वाट वी नीड तू फाइंड बोला है हमें नियू इक्वल टो याट फ्रिक्वेंसी एंड लैमडा इक्वल टो वाट सोलूशन लेते बच्छ लोग सोलूशन ओके वी नो क्या पता है हमें वी नो इक्वल टो येच्छ न्यू तो देरफोर न्यू क्या हो जागा बच्छा लोग ए अपॉन येच्छ वी कितना है आपका 3.2 इंटो 10 पाइंस 19 और ये चोता है 6.63 इंटो 10 पावर माइनस 34 तो ये कहां से आया इसकी वाल्यू हमें याद होनी चाहिए ये चीज़ प्लैंक्स कॉंस्टन और इसकी वाल्यू हमें याद होना चाहिए राइट तो ये आजाएगा आपका देखिया नियू इस इकल टो 3.2 डिवाड बाए 6.63 इंटो 10 पावर अब ये माइनस 34 उपा जाएगे प्लस 34 हो जाएगा तो फॉष 34 माइनस 19 तो 14 मीज़ नहींगे 5 जो 1 15 मचाए राइट जो 20 नेट उटाउबी प्लस 15 आएटिक प्लस 15 को ये हो जाएगा आपका इसको हम लिख सकते हैं राइट इसको हम लिख सकते हैं 3 2 0 डिवाड बाए 663 और और एक 0 दिया तो 10 to power 14 तो यह 2 0 इसको बड़ा है और यह यहां से दिया समझ मैं आपको division के लिए 6 5 जा 30 जाएगा so division 5 का जाएगा जाएगा 6530 यह फिर बड़ा हो जाएगा 660 जाएगा फोल का जाएगा इसको डिविजन कैसे करना है देखिए यहां पर में शॉर्ट में दिखा था आपको 3200 डिवाड़ बाई 663 तो क्या करना है आपको यह यह करना है पहले 6530 फर यह वैल्यू यहां का छोटा है कि 66 जा यहां पर 30 होता है फिर 65 जाएगा यह बड़ा हो जाएगा यह वैल्यू बड़ा हो जाएगा इसलिए 4 का इसलिए 4 का डिविजन दिया हमने तो 4 का डिविजन जाएगा एक आईडिया आगया आपको इस चार से इसको मुल्टिप्लाइब करना है पहले 430 12 4 6 हा 24 25 4 6 हा 24 26 कैरी वाला राइट यहां से माइनस करना है सबस्ट्रेट करना है तो 8 राइट तो 8 अभी 9 में से 5 गया 4 एक कैरी इदर हो गया था तो 11 में से 6 गया 5 एक कैरी आगे निदर हो गया था जीरो देखिए छोटा वैलिव आ गया अभी इस पर हम पॉइंट देगे और एक जीरो लेंगे तो 6 6 6 9 जा 54 होता है पर 9 करने जाएगा 8 कर जाएगा राइट तो इस तरह से हमें बाएगा 4.8 4.8 further evaluate 2 6 into 10 to the power 14 Hertz तो यह आपका frequency इस प्रेका से आपको division करना है राइट नाव अभी क्या पता है हमें lambda भी निकालना है नाव c is equal to new lambda c equal to new lambda so therefore lambda is equal to c upon new so c होता है 3 into 10 to the power 8 और new हो गया आपका 4.826 into 10 to the power 14 right so c आजाएगा आपका बोलिए 3 divided by 4.826 into 10 to the power 14 उपा जाके आएगा माइनस 14 हो गया माइनस 14 प्लस 8 6 हो गया माइनस 6 right so it's coming to 30 divided by 4.8 into 10 to the power minus 7 so 4.826 actually right so it's a divide करेंगे तो आप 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 में इसको 5 पकड़ेंगे आप तो 5 6 जा 30 आता है तो 6 का जाएगा right 5 6 जा 30 तो 6 का जाएगा so it is a 6.217 into 10 to the power minus 7 Newton meter सुपीलीक सकता में 6.6 और सिक्स वेकमेंटेख क चलो 217 तो 3.23 पॉइंट है था एक दो तीन पॉइंट शिफ्ट किया माइनस 3 हो जाएगा माइनस 3 हो गया माइनस 7-10 हो जाएगा अधा थाटर सो सी आगा आपका आपका चापका 6 C निस ओड़ी सोगर कि अबिए जलामड़ अगे आपका है जो इसले इसले मिघ्ण इक्वल टु अलामड़ ॉड़ टू अगें लामड़ एक्वल्ट वा स्टूइगा आपका 6217 एंग्स्टाउन क्यों क्यों कि माइनस 7 माइनस 10 जोता है मिना प्राओ सिर्ट इसा यंग शोग से लिए लेवेव लेवेवेच्छ रव में है